दोस्तों, सब्जियों की बुआई करने के बाद में एक किसान को कितनी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, कितनी ज़्यादा परेशानियां उसके सामने आती हैं, कितने ज़्यादा रोग बीमारियां उसमें आती हैं, कितने ज़्यादा स्प्रे वगैरह लेने पड़ते हैं और कितने ज़्यादा Fertigation वगैरह करने पड़ते हैं। उसके बावजूद भी कभी कभार क्या होता है, मंडी रेट जो है वो काफ़ी ज़्यादा डाउन देखने पड़ जाते हैं। बुआई के बाद में कितनी ज़्यादा मेहनत की जाती है, काश किसान भाई बुआई से पहले भी थोड़ा सा दिमाग का इस्तेमाल कर लें तो मेरे ख्याल से सब्जियों से अच्छे रेट लिए जा सकते हैं, अच्छे मंडी भाव लिए जा सकते हैं पहली ही तुड़ाई से, अगर सही समय पर सही फसल की बुआई हो जाती है। जिस समय पे किसान भाई सब्जियों की फसलों का चुनाव करते हैं उस समय पे क्या करते हैं, या तो अपनी पुरानी फसलों को वहाँ पे रखते हैं, यानी कि जो लास्ट ईयर हमने लगाई है उन्हीं फसलों को दोहराते हैं, या फिर पड़ोस में या अपने गांव में आसपास के जो किसान भाई सब्जियां लगाते हैं उन्हीं फसलों का चुनाव करते हैं। और इसी हड़बड़ाहट में कुछ सब्जियां ऐसी भी होती हैं उस सीज़न की, वो छूट जाती हैं। मतलब उस सीज़न में काफ़ी सब्जियां ऐसी भी होती हैं उस इलाके के हिसाब से कि उन सब्जियों को उन इलाकों में लगाया जा सकता है और उनसे सबसे ज़्यादा मंडी भाव लिए जा सकते हैं। उसके बाद भी सिर्फ थोड़ा सा सोचने की वजह से किसान भाई चूक जाते हैं और उन सब्जियों को नज़रअंदाज कर देते हैं, या लगाने के बाद में ध्यान आता है या फिर ध्यान नहीं आता, आप ये मानिए। और इसका नतीजा ये निकलता है कि वो पुरानी ही अपनी फसलों का चुनाव कर लेते हैं और रेट जो है जो मिलते रहते हैं 10, 20, 15, 50 रुपए, इससे ज़्यादा रेट उनको नहीं मिलते हैं। तो सही समय पे अगर आप सही सीजन में और सही फसल का चुनाव कर लेते हैं तो काफ़ी अच्छे मंडी रेट आपको मिल सकते हैं। आज के इस वीडियो में भी हम एक ऐसी फसल के बारे में बात करने वाले हैं जिसकी खेती सही समय पर किसान भाई करके काफ़ी अच्छा प्रॉफिट ले सकते हैं। सब्जियों में काफ़ी ज़्यादा मंडी भाव देने की क्षमता रखती है ये सब्जी फसल, यानी कि कई बार तो 100-125 रुपए तक के मंडी भाव भी इसके चले जाते हैं और रेट जो है वो लगातार इसके ऐसे ही बने रहते हैं। ऐसा नहीं भी नहीं है कि 10-15 दिन इसके रेट मिल जाते हैं उसके बाद में डाउन आ जाते हैं, या किसी पर्टिकुलर सीजन में इसके मंडी भाव अच्छे रहते हैं। साल भर इसके अच्छे मंडी भाव ही आपको देखने को मिलते हैं और काफ़ी ज़्यादा उत्पादन ये फसल आपको देके जाती है अगर आप अच्छी वैरायटियों का सिलेक्शन करते हैं। वैरायटियाँ काफ़ी ज़्यादा मायने रखती हैं इस फसल के लिए। तो आज के इस वीडियो में पूरी जानकारी इस फसल के बारे में आपको दी जाएगी, कौन सी फसल है, कौन सी वैरायटियाँ लगानी है और सही समय कौन सा है इस फसल को लगाने का, कौन कौन से समय पर लगाने पर आप इससे सबसे अच्छे मंडी भाव और सबसे अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। पूरी जानकारियों के लिए आज का वीडियो लास्ट तक आपको वॉच करना है और वीडियो अगर आपके लिए इंफॉर्मेटिव रहे तो इस वीडियो को लाइक शेयर करके और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, ताकि खेतीबाड़ी से रिलेटेड वीडियो सही समय पर सही जानकारियों के साथ आपको मिलते रहें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुरेश और आप देख रहे हैं Khet kisan jhunjhunu. तो दोस्तों, आज हम जिस फसल के बारे में बात करने वाले हैं उस फसल का नाम है torai ki kheti, जिसको अलग अलग राज्यों में अलग अलग नामों से जाना जाता है। तोरई भी बोला जाता है, तुरई, नेनवा, झिंगा, झिंगी, घेवड़ा, इस तरह के अलग अलग राज्यों में अलग अलग नामों से इसको जाना जाता है। बाकी हमारे एरिया में इसको देसी तोरी के नाम से जाना जाता है। बाकी आपके एरिया में तोरई को किस नाम से जाना जाता है कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। हालांकि नाम से देसी है, बाकी जो बीज मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा वो सारी हाइब्रिड वैरायटी बताऊंगा। हाइब्रिड बीज आता है इसका, लेकिन ये काफ़ी अरसों से चलती आ रही है, काफ़ी सालों से ये चलती आ रही है, इसलिए इसका नाम जो है वो देसी तोरई के नाम से हमारे क्षेत्रों में ज़्यादा इसको जाना जाता है। और ये अपने आप भी मतलब कई बार खेतों में उगाती है या बरसात के सीज़न में बिना सिंचाई भी इसको जो है वो लगाया जाता है और खेतों में किसानों के यहाँ पे ऐसे ही हो जाती है ये। और मतलब खेती जो किसान भाई इसकी करते हैं, बात कर लेते हैं इसके फ़ायदों की। सबसे पहले तो देखिए इसके जो रेट हैं वो काफ़ी ज़बरदस्त रहते हैं। हमारे आसपास की जितनी भी मंडियां हैं, यानी कि झुंझुनू मंडी की बात कर लें, चाहे सीकर मंडी की बात कर लीजिए, जयपुर मंडी की बात कर लीजिए, मतलब किसी भी मंडी में आप चले जाना सीजन में इसके काफ़ी ज़ोरदार मंडी भाव ही रहते हैं। और जब इसकी पहली आवक मार्केट में होती है, मंडियों में मतलब होती है, उस समय पे कम से कम 60, 70, 80 रुपए से लेकर 100 रुपए तक इसके जो भाव हैं वो चले जाते हैं। दोस्तों torai ki kheti काफ़ी सीमित होती है, काफ़ी सीमित किसान भाई इसकी खेती करते हैं, इस वजह से मंडियों में इसकी आवक भी सीमित होती है। 1-2 महीनों को छोड़कर कुछ एक टाइम ऐसे हैं जहां पर तो इसकी आवक जो है थोड़ी सी बढ़ जाती है एकदम जब इसका सीजन आता है उस समय पे, उस समय इसके भाव जो है वो थोड़े से डाउन आते हैं, लेकिन इतने ज़्यादा डाउन भी नहीं आते हैं। बाकी 12 महीने में कभी भी आप इसको लगा लीजिए, अच्छे मंडी भाव ही आपको मिलेंगे। अच्छी वैरायटियों का अगर आप सिलेक्शन करेंगे तो ज़बरदस्त कमाई इस फसल से आप कर सकते हैं। उत्पादन भी इस फसल का काफ़ी ज़ोरदार निकल के आता है और काफ़ी ज़ोरदार प्रॉफिट आप इस फसल से ले सकते हैं अगर आप इसकी बुआई सही समय पे कर लेते हैं। देखिए साल में इसको 3 बार लगाया जाता है, तीनों बार में आप लगाकर इससे अच्छी कमाई कर सकते हैं। सबसे पहले तो इसकी खेती देखिए मतलब फरवरी महीने में इसको लगाया जाता है। फरवरी माह में आप इसकी खेती कर सकते हैं। उसके बाद में मार्च महीने में भी आप इसकी खेती करते हैं। इन दोनों ही समय पे, दोनों महीनों में लगाने पर काफ़ी अच्छे रेट जो है किसान भाइयों को मिल जाते हैं। उसके बाद में इसको जो है जुलाई और अगस्त माह में भी लगाया जाता है। कुछ किसान भाई इसकी खेती जून माह में भी कर लेते हैं, मतलब कुछ एरिया में जहाँ पे टेम्परेचर थोड़े डाउन हो जाते हैं, जल्दी मानसून वगैरह आ जाता है, तो वहाँ पर 15-20 जून के आसपास भी इसकी बुआई हो जाती है। लेकिन बरसात के सीजन में जब किसान भाई इसको लगाते हैं तो मंडप तैयार करना पड़ता है, स्ट्रेचिंग करके उसके बाद में इसकी खेती की जाती है। उसके बाद की बात की जाए, जुलाई अगस्त की बात हो गई, उसके बाद की बात करें तो उसके बाद में इसकी खेती होती है नवंबर और दिसंबर महीने में। हालांकि कुछ क्षेत्रों में जो है अक्टूबर के आखिरी सप्ताह में भी इसको लगाया जाता है, लेकिन नवंबर और दिसंबर माह में, हमारे एरिया की बात करें तो नवंबर और दिसंबर माह में इसको लगा दिया जाता है। उसके बाद में फरवरी के एंड में या फिर मार्च के पहले सप्ताह तक ये हार्वेस्टिंग पे आते हैं। उस समय इसके भावों की बात करें, हर बार मैं इसकी खेती करता हूं और हर बार शुरुआत में जो इसके भाव है ना वो रहते हैं लगभग 70-80 रुपए से लेकर 100-125 रुपए के आसपास। इतने ज़बरदस्त मंडी भाव इसके मिलते हैं और ये भाव करीब 1 से 1.5 महीने तक ऐसे ही बने रहते हैं। उसके बाद भी अचानक से इसके भाव में गिरावट नहीं आती है, उसके बाद में धीरे धीरे इसके भाव में गिरावट आती है। मतलब जैसे जैसे समय बीतता है उसके बाद में 60-70 रुपये के मंडी भाव आते हैं, 50 से 40 रुपये के मंडी भाव आते हैं, 30 से 20 रुपये के, इस तरह से इसके मंडी भाव आते हैं। इस तरह से इसके मंडी भाव जो है वो डाउन आते हैं। हालांकि डाउन भी आते हैं लेकिन इतने ज़्यादा नहीं। इसमें सबसे ज़्यादा सावधानी देखिए, वैरायटियों को लेकर आपको सबसे ज़्यादा सावधानी रखनी है। अच्छी वैरायटियां अगर आप लगाएंगे तो अच्छा मंडी भाव आपको मिलेगा। मंडी भाव का और वैरायटियों का काफ़ी बड़ा संबंध है इसमें। क्यों? क्योंकि अगर आप हल्की और मतलब लोकल वैरायटियों का सिलेक्शन करेंगे तो इसमें तोरई के जो फल की क्वालिटी है वो आपको सही नहीं मिलेगी। फल की क्वालिटी मतलब तोरी एकदम ग्रीन, चमकदार और आकर्षक होगी तो मंडी भाव आपको एकदम शानदार मिलेंगे। मतलब एकदम ग्रीन कलर होगा तो वो आपको अच्छी मिलेगी। कई बार किसान भाई लोकल वैरायटियाँ उठा लाते हैं, उसका कलर भी हरा नहीं होता, मतलब देखने पे एकदम वाइट वाइट सी दिखेगी आपको, मतलब हरापन उनमें नहीं दिखेगा। और तोड़ने के 1 घंटे बाद आप देखोगे तो इस तरह से मुरझाई मुरझाई हो जाएंगी, मतलब आपको ऐसा लगेगा कि ये यार ये हार्वेस्टिंग 2-3 दिन पहले हुई है इसकी, मतलब मंडी में उनकी हालत 2-3 घंटे में ही ख़राब हो जाती है। मतलब वैरायटियाँ काफ़ी ख़राब आती हैं लोकल वैरायटियों का अगर आप सिलेक्शन कर लेते हैं तो। देखिए अच्छी वैरायटियों का अगर आप सिलेक्शन करेंगे तो काफ़ी अच्छे मंडी भाव आपको मिल जाएंगे। और उस समय पे नवंबर और दिसंबर, क्योंकि लगाने का जो फिलहाल का सीजन है वो तो पीछे चला गया, जुलाई और अगस्त माह में किसान भाइयों को लगाना था, उन्होंने लगा दिया। अब जो है इसका सही जो समय है वो है अक्टूबर का आखिरी सप्ताह या फिर नवंबर और उसके बाद में दिसंबर। काफ़ी समय है आपके पास, तैयारियां अभी आप शुरू कर सकते हैं। 2, 2.5, 3 महीने का समय आपके पास पड़ा है। इतने समय में आप अच्छे से तैयारियां कर लीजिए। तैयारियां क्या करनी है, 5 से 6 ट्राली सड़ी हुई गोबर की खाद आप डाल दीजिए। उसके बाद में एक कल्टीवेशन करके आप जमीन को छोड़ दीजिए। उसके बाद में रासायनिक खाद उर्वरकों की बात करें तो रासायनिक खाद उर्वरकों में आप सिंगल सुपर फास्फेट इसमें डालिए 80 kg के आसपास, 40 kg इसमें आप DAP खाद ले लीजिए और 30 kg urea खाद और 40 kg muriate of potash ये आप ले लीजिए। ये डाल के आखिरी कल्टीवेशन के बाद में 6-6 फीट की दूरी पर आप बेड बनाइए और बेड बना के, हाँ इस समय पे अगर आप लगाएंगे तो बाद में आपको मंडप वगैरह तैयार करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये आपका जो खर्चा है वो बच जाएगा। हालांकि इसके जगह आपका खर्चा तो होना है, लोटनल का खर्चा हो जाएगा आपका, क्योंकि नवंबर और दिसंबर माह में आप लगाएंगे तो Crop कवर आपको लगाना पड़ेगा सर्दियों से, यानी कि पाले से बचाने के लिए।
पाले से बचाने के लिए Crop कवर का आपका खर्चा होगा, उसके बदले में आपका जो मंडप तैयार करने का खर्चा ना वो बच जाएगा, क्योंकि ज़मीन पे ही आप रहने देना बेलों को, ज़मीन पे ही इसकी खेती उस समय पे की जाती है और ज़मीन पे ही खेती करके आप अच्छा उत्पादन ले लेंगे और अच्छी उत्पादन की क्वालिटी ले लेंगे और अच्छे मंडी भाव ले लेंगे और अच्छा मुनाफा ले लेंगे। अब देखिए, आपको इसकी सबसे बेस्ट वैरायटियों के बारे में बता देता हूं जिनकी खेती आप कहीं भी कर सकते हैं और ये वैरायटियां हर कहीं आपको मिल जाएंगी और अच्छा उत्पादन और अच्छी उत्पादन की क्वालिटी आपको दे जाएंगी। मतलब फल की क्वालिटी काफ़ी शानदार मिलेगी। मतलब सबसे बेस्ट जो वैरायटियां हैं तोरई की वो यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ। नंबर 1 पर है ईस्ट वेस्ट कंपनी की एक नागा वैरायटी आती है, उसका आप सिलेक्शन कर सकते हैं, सबसे अच्छी और सबसे शानदार वैरायटी है। उसके बाद में नंबर 2 पे जो वैरायटी है वो भी ईस्ट वेस्ट कंपनी की ही है, यह है LU 730 के नाम से आएगी। दोनों में से जो भी वैरायटी आपको मिल जाए उस वैरायटी का आप सिलेक्शन कर सकते हैं। इसके बाद में एक क्लाउज की विनायक के नाम से एक वैरायटी आती है तोरई की, ये भी काफ़ी अच्छी और काफ़ी शानदार वैरायटी है, आप इसका भी सिलेक्शन कर सकते हैं। और इसके बाद में एक आती है सकाटा कंपनी की 8344 वैरायटी, इसके भी फल की क्वालिटी काफ़ी गजब की मिलेगी आपको और उत्पादन इसका भी आपको काफ़ी शानदार मिल जाएगा। ये भी तोरई की काफ़ी शानदार वैरायटी है। इसके बाद में एक सागर सीड की वैशाली वैरायटी आती है, सागर सीड जिसका हम तरबूज का बीज इस्तेमाल करते हैं, सागर किंग के नाम से आता है, उसी कंपनी की एक वैशाली वैरायटी आती है, उसका भी आप सिलेक्शन कर सकते हैं। ये भी काफ़ी अच्छी और काफ़ी शानदार वैरायटी है। तो इस तरह से आप ये 4-5 वैरायटियां मैंने आपको बताई हैं, लगभग लगभग आपको हर एक एरिया में ये वैरायटी आराम से मिल जाएंगी। इनमें से कोई ना कोई वैरायटी आपको पक्का मिल जाएगी, क्योंकि ऐसी मतलब जो टॉप वैरायटी है उन्हीं के बारे में बताई है, जो टॉप कंपनियां हैं उन्हीं की वैरायटियां मैंने आपको बताई है, इसलिए आसानी से ये आपको उपलब्ध हो जाएंगी और इनका सिलेक्शन कर लीजिए। काफ़ी अच्छा उत्पादन और उत्पादन की क्वालिटी भी इन सभी वैरायटियों की काफ़ी ज़ोरदार मिल जाएगी। अगर आपको सभी ये वैरायटियाँ मिलती हैं तो दिमाग में टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि इनमें से कौन सी उठाऊं कौन सी नहीं, जो आपको अच्छी लगे इनमें से वो आप ले लीजिए। सारी हमारी जांची परखी वैरायटियाँ हैं, एक भी वैरायटी में कोई दोष नहीं है, सभी वैरायटियों का आप सिलेक्शन कर सकते हैं। ध्यान रहे, लोकल वैरायटियों को आपको नहीं उठाना है। लोकल वैरायटियों का अगर आप सिलेक्शन कर लिया तो मुनाफे की और उत्पादन की और ना मंडी भाव की कोई जिम्मेदारी नहीं है, कितना क्या उत्पादन मिलेगा, कितना क्या मंडी भाव आपको मिलेगा। लोकल वैरायटियां बिल्कुल भी आपको नहीं लगानी है। तो अब जो किसान भाई तोरई यानी कि नैनवा की खेती करना चाहें, तोरई यानी कि मैं देसी तोरई की बात कर रहा हूं, जो धारिया वाली तोरई आती है उसकी बात कर रहा हूं, उसकी खेती अगर जो किसान भाई अब करना चाहें तो नवंबर और दिसंबर महीने में कर सकते हैं और अच्छा उत्पादन तोरई की फसल से ले सकते हैं और अच्छी कमाई भी कर सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।